Hello everyone, welcome to G Centric. और पिछले लेक्चर में नेटवर्क का इंट्रोडक्टरी लेक्चर आपने देखा होगा, सिलेबस देखा होगा, किस तरीके से आपको पढ़ना है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया था कि इलेक्ट्रिकल में कौन से टॉपिक है, ईसी में कौन से है और इंस्ट्रूमेंटेशन में कौन कौन से आपको टॉपिक पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए इस लेक्चर से हम लोग स्टार्ट करेंगे नेटवर्क थ्योरी। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि नेटवर्क थ्योरी वर्ड का मतलब क्या है। देखिए, जो नेटवर्क है, नेटवर्क का एक और नाम हम बोल सकते हैं, एक और नाम हम बोल सकते हैं दैट इज सर्किट। सर्किट बहुत सारे स्टूडेंट इसको सर्किट सर्किट भी पढ़ते हैं, है ना। बहुत सारे साउथ इंडियन स्टूडेंट सर्किट पढ़ते हैं इसको, बहुत सारे नॉर्थ इंडियन स्टूडेंट पढ़ेंगे सर्किट पढ़ते हैं कई बार इसको। ठीक है, तो आपकी जैसी श्रद्धा भक्ति सर्किट पढ़िए, सर्किट पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, ठीक है। मुद्दा यह है कि क्वेश्चन बनना चाहिए सर्किट से आए तो, सिर्फ इतना ही फर्क है। अब देखिए, नेटवर्क को हम लोग कई बार सर्किट बोलते हैं, इस वजह से इसको सर्किट थ्योरी या फिर सर्किट थ्योरी भी बोलते हैं। इस सब्जेक्ट का नाम एक और है, बहुत सारे अलग-अलग ऑथर ने किताब लिखी है, उसमें आपको सर्किट थ्योरी भी देखने को मिलेगा। नेटवर्क थ्योरी बोले या सर्किट थ्योरी बोले, एक ही बात है। अब क्या ये दोनों एग्जैक्टली सेम है, नेटवर्क और सर्किट? थोड़ा सा डिफरेंस है। थोड़ा सा क्या डिफरेंस है वो आपको मैं बता देता हूं। थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि जो सर्किट है ये ऑलवेज क्लोज्ड पाथ होगा। क्या होगा? ऑलवेज, ऑलवेज क्या रहेगा ये? Closed path, always always closed path, closed path, always closed path होगा। और जो नेटवर्क है, नेटवर्क क्या है? क्लोज्ड पाथ हो भी सकता है और क्लोज्ड पाथ नहीं भी हो सकता है। तो क्या हम ये बोल सकते हैं नेटवर्क के लिए मे और may not be closed path, may और may not be, may not be closed path, closed path. ठीक है, अब देखिए, अब आप बोलेंगे सर सबसे पहले हमें सर्किट का मतलब समझा दीजिए। तो कोई पूछा आपसे कि इंटरव्यू वगैरह में भी कई बार है ना सरप्राइजली इस तरह की चीजें पूछ लेते हैं, but I what is circuit, तो आप क्या बोलेंगे? सिर्फ इतना बोलना है आपको कि it is the interconnection of electrical elements. क्या बोलेंगे आप? ये इलेक्ट्रिकल एलिमेंट्स का, इलेक्ट्रिकल एलिमेंट्स का इंटरकनेक्शन होता है। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल आपको बताता हूं, इस, इस तरह का एक एग्जांपल समझ लीजिए कि यहां पर एक बैटरी है और ये लैंप है और यहां पर ये दो वायर्स हम लोगों ने पॉजिटिव बैटरी, ठीक है, पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल से हम लोगों ने क्या कर दिया है, दो वायर्स को कनेक्ट कर दिया है। और यहां से हमारा क्या हो रहा है, ये पोटेंशियल, ये हमें क्या देगा, voltage, battery is the form of voltage हम ये बोल सकते हैं। और करंट इन वायर के थ्रू क्या जाएगा, करंट पास होगा और ये लैंप क्या करेगा, ग्लो करने लगेगा। तो ये एक हमने एग्जाम्पल लिया है, सिंपल इलेक्ट्रिकल सर्किट का एक एग्जाम्पल लिया है। अब करंट क्या होगा, वोल्टेज क्या होगा, सब के सब मैं पढ़ाऊंगा, है ना, हर चीज आपको पढ़ाऊंगा यहाँ पे।
तो ये सिंपल एक एग्जांपल है। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हम लोग ले सकते हैं। इलेक्ट्रिकल सर्किट के बहुत सारे एग्जांपल्स आपके घरों में भी बहुत सारे आप इलेक्ट्रिकल सर्किट देखे जिसमें वोल्टेज और एक लोड लगा है, इसके बीच में आप लोग क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वायर जोड़ रहे हैं। अब ये जैसे वायर होगा तो इसका रेजिस्टेंस भी होगा, ठीक है, हो सकता है इसका इंडक्टर भी होगा। तो हमारे जितने भी पैरामीटर्स होते हैं वो क्या है, रेजिस्टेंस, आर, एल, सी, ये सारे के सारे एलिमेंट्स है, इनका जो इंटरकनेक्शन है, वोल्टेज, करंट, इन सब का इंटरकनेक्शन है, इसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल सर्किट बोलते हैं। तो सिंपली इलेक्ट्रिकल सर्किट क्या है, it is an interconnection of electrical element. ठीक है, तो ये छोटा सा आपको फर्क जानना है कि नेटवर्क और सर्किट में क्या अंतर है। क्लोज्ड पाथ और क्लोज्ड पाथ नहीं वाला छोटा सा एक फाइन मार्जिन है, वो अलग चीज है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग ना थ्योरी। थ्योरी का मतलब क्या है, देखिए थ्योरी में दो चीजें आती है। थ्योरी में क्या आती है, दो चीजें, उन दोनों चीजों के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। एक तो होता है हमारा एनालिसिस, एक क्या होता है हमारा एनालिसिस, एनालिसिस, और दूसरा होता है सिंथेसिस, सिंथेसिस। एनालिसिस और सिंथेसिस। थ्योरी का मतलब क्या है, एनालिसिस और सिंथेसिस, दो पोर्शन में इसको समझते हैं। एनालिसिस का मतलब क्या है, सबसे पहले एनालिसिस का मतलब समझते हैं। तो ये जो है हमारा एनालिसिस का जो मतलब है वो ये है कि सपोज करिए आपको, आपको एक सर्किट अवेलेबल है, एक इलेक्ट्रिकल सर्किट क्या है आपको गिवन है, है ना, इलेक्ट्रिकल सर्किट गिवन है, और उसमें आपको क्या दे रखा है, इनपुट गिवन है। इनपुट भी क्या है आपका नोन है, इसको हम लोग इनपुट भी बोल सकते हैं या फिर एक्साइटेशन भी बोल सकते हैं, एक्साइटेशन, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, एक्साइटेशन भी बोल सकते हैं, एक्साइटेशन, इनपुट या फिर एक्साइटेशन। इसका मतलब आपके पास एक सर्किट गिवन है जिसमें इनपुट गिवन है और हमें क्या निकालना है, हमें आउटपुट पता करना है। हमें क्या पता करना है, आउटपुट पता करना है। आउटपुट बोल सकते हैं या फिर इसको हम एक और चीज बोल सकते हैं, रिस्पॉन्स भी बोल सकते हैं। तो ये एक्साइटेशन, रिस्पॉन्स, ये सब आप कंट्रोल सिस्टम या सिग्नल सिस्टम में पढ़ोगे। हमारी भाषा जो है वो इनपुट और आउटपुट की है सिंपली। एक्साइटेशन और हम ये बोल सकते हैं, इसको बोलते हैं रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स, ठीक है, रिस्पॉन्स। तो यहां पर एनालिसिस का मतलब है आपको एक सर्किट गिवन रहेगा, इनपुट गिवन रहेगा और आपको क्या फाइंड आउट करना रहेगा, आपको फाइंड आउट करना रहेगा आउटपुट या फिर रिस्पॉन्स फाइंड करना रहेगा। अब आउटपुट में क्या-क्या हो सकता है, आउटपुट में हो सकता है आपका, आपको वोल्टेज फाइंड आउट करना पड़े, करंट फाइंड आउट करना पड़े, पावर फाइंड आउट करना पड़े, है ना। मेजोरिटी ऑफ टाइम पे हमें वोल्टेज, करंट या फिर पावर ही किसी न किसी एलिमेंट के, इन सर्किट में कोई भी एलिमेंट होगा उसके अक्रॉस हमें करंट, वोल्टेज या पावर फाइंड आउट करना रहेगा। तो ये चीज क्या है आपकी एनालिसिस के अंदर आती है। अब बात करें हम लोग सिंथेसिस की, तो सिंथेसिस में थोड़ा सा क्या होगा, डिफरेंस है। थोड़ा सा क्या डिफरेंस है सिंथेसिस में, ये डिफरेंस है कि हमें यहां पर इनपुट इनपुट और आउटपुट दोनों के दोनों क्या रहेंगे, नोन रहेंगे। दोनों के दोनों क्या रहेंगे, इनपुट और आउटपुट दोनों के दोनों आपको पता रहेंगे। आपको क्या करना है, आपको ये सर्किट को डिजाइन करना है। इस सर्किट को क्या करना है, आपको डिजाइन करना है। इतना बात समझिए कि इनपुट आउटपुट दोनों गिवन है, सर्किट डिजाइन करना है, ये पार्ट कहलाता है आपका सिंथेसिस। इसीलिए बहुत सारी किताबों में जो आपकी नेटवर्क थ्योरी की बहुत सारी किताबें आती है अलग-अलग ऑथर की, तो आप फ्रंट पेज पे देखिएगा कई बार ऐसा लिखा रहेगा नेटवर्क एनालिसिस एंड सिंथेसिस। क्या लिखा रहता है, नेटवर्क एनालिसिस एंड सिंथेसिस। मतलब उस बुक में उस ऑथर ने एनालिसिस के बारे में पढ़ाया है आपको, और एनालिसिस में क्या है, हमें सर्किट को सॉल्व करना है, ठीक है, और सिंथेसिस में हमें सर्किट को डिजाइन करना है। इतना सा अंतर है, समझ में आया? तो बहुत सारी किताबों में circuit theory analysis and synthesis, network theory analysis, या फिर बोल सकते हैं नेटवर्क एनालिसिस एंड सिंथेसिस, इस तरीके से अलग-अलग हेडिंग हो सकती है। तो आपको सारा जितना भी ऑथर अलग-अलग नाम बोलता है उन सबका मीनिंग कम से कम पता होना चाहिए। तो अब आपको चीजें क्लियर है, चार चीजें यहां से पता चली आपको, नेटवर्क क्या होता है, सर्किट क्या होता है, एनालिसिस का मतलब क्या है, सिंथेसिस का मतलब क्या है। बट हमारे सिलेबस में क्या है, हमारे सिलेबस में बहुत पहले सिंथेसिस वाला पार्ट हुआ करता था, बहुत पहले सिंथेसिस वाला पार्ट हुआ करता था, बट अब लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग सिंथेसिस वाला पोर्शन हमें नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ हमें एनालिसिस वाला पोर्शन पढ़ना है। एनालिसिस में हमें क्या गिवन रहेगा, हमें सर्किट गिवन रहेगा, उसका जो इनपुट वोल्टेज करंट जो भी जिस भी फॉर्म में एक्साइटेशन हो, चाहे वोल्टेज सोर्स के फॉर्म में हो सकता है, चाहे करंट सोर्स के फॉर्म में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इनपुट किसी भी फॉर्म में हो, सर्किट गिवन रहेगा, ये गिवन रहेगा, और हमें ये चीजें फाइंड आउट करना है, आउटपुट हमें फाइंड आउट करना है। तो सिंपल सी चीजें हैं कि आपको ये जो सर्किट गिवन है इसके अलग-अलग एग्जाम्पल से हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पूरी थ्योरी में सिर्फ और सिर्फ सर्किट को क्या करना है, हमें सॉल्व करना है, सॉल्व करना है। सर्किट को हमें क्या करना है, सिंपली सॉल्व करना है। और ये जो सब्जेक्ट है आपका नेटवर्क थ्योरी, ये कहां से निकला है, ऑलरेडी मैं पहले लेक्चर में बताया था, ये कहां से निकला है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी से निकला हुआ सब्जेक्ट है। देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी और नेटवर्क थ्योरी में थोड़ा सा डिफरेंस है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी क्या क्या है, कहीं पर भी उसको लगा सकते हैं, बट नेटवर्क थ्योरी क्या है, it is the special case of electromagnetic theory. Like higher frequency 1 megahertz के ऊपर अगर हम लोग जाएंगे तो फिर नेटवर्क थ्योरी आपका फेल हो जाता है, क्योंकि नेटवर्क थ्योरी में जो एलिमेंट है आपके, ये जो रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस है, ये हम लोग इसको लम्प्ड पैरामीटर कर पाना मुश्किल होता है अबव 1 मेगाहर्ट्ज फ्रिक्वेंसी। इस वजह इस वजह से नेटवर्क थ्योरी का क्या लिमिटेशन है कि ये कहां तक अप्लीकेबल है, up to 1 megahertz frequency range के लिए अप्लीकेबल है। बट जो emt है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी, वो लो फ्रिक्वेंसी या हाई फ्रिक्वेंसी दोनों के लिए अप्लीकेबल है।
तो देखिए ओम्स लॉ आप वहां पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी में पढ़ेंगे और यहाँ पे भी पढ़ेंगे, बट यहाँ पे आपका जो माइंडसेट रहेगा वो सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग, सर्किट को सॉल्व करने के ऊपर ज्यादा फोकस रहेगा रादर देन की कॉन्सेप्चुअल। ठीक है, कॉन्सेप्चुअल चीजें हमें ज्यादा नहीं पढ़नी है, सिर्फ और सिर्फ हमारा फोकस जो रहेगा वो मेन फोकस, फोकस जो रहेगा वो सर्किट को सॉल्व करने के ऊपर रहेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी में हम लोग थोड़ा सा एनर्जी में डील करते हैं, वहां थोड़ी सी चीजें अलग ढंग से समझेंगे, थोड़े से एडवांस लेवल पे समझेंगे, ठीक है। बट अभी हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी नहीं है, वो भी अनंत शेखर सर ने बहुत ही अच्छे तरीके से ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, G-Centric एप्लीकेशन पे अवेलेबल होगा। अभी हम लोग सिर्फ नेटवर्क थ्योरी पे फोकस करेंगे और बहुत ही अच्छे क्वांटिटी में न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो अब समझ में आ गया आपको नेटवर्क थ्योरी का पूरा का पूरा एक इंट्रोडक्शन पार्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब इसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट। जो सिलेबस का पोर्शन था आपका, उस सिलेबस में जो पहला टॉपिक था बेसिक कॉन्सेप्ट। अब ये बेसिक कॉन्सेप्ट वाला जो यूनिट है, पहली यूनिट, इसको यूनिट वन भी बोल सकते हैं हम लोग। क्या बोल सकते हैं? यूनिट नंबर वन, पहली यूनिट, फर्स्ट यूनिट हमारा क्या है? बेसिक कॉन्सेप्ट। इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे पहले मैं रोड मैप बता देता हूं। इसमें हम लोग पढ़ेंगे पहले सिस्टम ऑफ यूनिट्स पढ़ेंगे पहला। सेकंड क्या पढ़ेंगे? चार्ज एंड करंट के बारे में पढ़ेंगे। अब आप बोलोगे सर चार्ज के बारे में पढ़ाएंगे? बिल्कुल पढ़ाएंगे, बिल्कुल जीरो लेवल से चार्ज क्या होता है, करंट कैसे फ्लो करता है, हर चीज यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन होगा, ठीक है। ताकि आपका पहले से कोई भी बेसिक नॉलेज भी नहीं है तो भी आप इस लेक्चर को देखेंगे तो बहुत आराम से समझ में आएगा। और नेटवर्क थ्योरी अच्छा समझ में आ गया तो machine, power system, power electronics, इसमें आपको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट है हमारा वोल्टेज, ईएमएफ और पोटेंशियल डिफरेंस, इसको भी हम लोग समझेंगे, तीनों ये इसको पूरा समझेंगे और इसमें फर्क भी देखेंगे कि वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस या ईएमएफ में अंतर क्या है, ठीक है। पावर और एनर्जी, तो ये चार हमारे सब टॉपिक है बेसिक कॉन्सेप्ट के, इसको एक एक करके हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो पहला शुरुआत करते हैं हम लोग सिस्टम ऑफ यूनिट से। तो पहली सब यूनिट है हमारी सिस्टम्स ऑफ यूनिट, ठीक है। Systems of unit basic concept का जो पहला पोर्शन, उसको हम लोग पढ़ने से पहले आपको एक चीज बताना चाहूंगा। देखिए यूनिट्स हम लोग क्यों बनाते हैं, ठीक है। देखिए किसी भी चीज को एक स्टैंडर्डाइज करने के लिए, सपोज करिए पेन है, है ना, छोटे से एग्जांपल से हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये आपको क्या नजर आ रहा है? पेन है। आप भी इसको पेन बोलेंगे और कोई भी पेन बोलेगा, बट सबसे पहली बार तो इसको किसी ने पेन बोला होगा ना, इसका किसी ने स्टैंडर्डाइजेशन किया होगा कि कोई भी लिखने वाली चीज को हम क्या बोलेंगे, पेन बोलेंगे। पेंसिल, पेन, बोर्ड, ठीक है, हर चीज को, वॉच, हर चीज को हम लोगों ने क्या किया है, एक नाम दिया है। उसी नाम से पूरा का पूरा जितनी भी आपकी ह्यूमन कम्युनिटी है वो इस चीज को बोलेंगे। हो सकता है एक के दो नाम भी हो सकते हैं, है ना। तो ये कैसे आया? देखिए एक छोटा बच्चा क्या होता है, जब जन्म लेता है ना, छोटा बच्चा जन्म लेता है तो धीरे धीरे वो अचानक से तो बोलना स्टार्ट नहीं करता, शुरुआत में क्या करता है वो हल्का बहुत ज़्यादा रोता है, है ना। अगर मान लीजिए कोई छोटा बच्चा जिसे बोलते नहीं आता और वो कोई खिलौना खेल रहा है अगर, और उससे छीन लिया जाए, वो खिलौना उससे छीन ली जाए, सपोज करिए ये मेरे पास यहाँ पे एक बोतल रखी हुई है, अगर ये वाली बोतल उस बच्चे से छीन ली जाए तो वो क्या करता है, रोता है कि मुझे दे दो, मुझे दे दो, है ना। बो, बोल नहीं पाता है बट वो रो के ये जताता है कि ये जो आपने चीज मुझसे छीनी ये मुझे वापस दे दो, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ, जब हल्का हल्का बोलने लगा, है ना, हल्का हल्का जब बोलने लगेगा तो इस बोतल को करेक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं करके वो इसका कुछ एक्स वाई जेड जो भी है, वो बोतल बोतल दे दो जो भी है, वो अलग तरीके से अपना टंग जो है उसको स्लिप करके बोलेगा, मांगेगा। फिर थोड़ा सा और बड़ा होगा, जब उसे पता चलेगा कि भाई देखिए बच्चे को कहाँ, उसने कोई ट्यूशन तो गया नहीं कि ठीक है चीज़ों को समझने के लिए, वो क्या हुआ, घर वाले सभी अगर इसको बोतल को बोतल बोल रहे हैं, सभी उसने देखा उसके आसपास के जितने लोग हैं इसको बोतल बोल रहे हैं, बोतल के नाम से जान रहे हैं, तो बाकी सभी लोग अगर बोतल बोल रहे हैं तो वो बच्चा भी जब बड़ा होगा और जब वो बोलने लगेगा तो इसको बोतल ही बोलेगा। क्यों? क्योंकि घर के सभी मेंबर ने एक स्टैंडर्डाइजेशन कर दिया था। अब सपोज करो कोई बच्चा हिंदुस्तान में पैदा नहीं होके कहीं पे फ्रांस या यूके या कहीं और पैदा हुआ है जहां का लैंग्वेज कुछ अलग है, तो बाकी घर के मेंबर जिस लैंग्वेज में बोलेंगे वो भी उस लैंग्वेज से सीख जाएगा। तो इसका मतलब है कि कोई भी चीज को हमें स्टैंडर्डाइजेशन करना है तो सबका अनुमति जरूरी है, है ना। तो इसीलिए हम लोगों ने देखा कि जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में क्या है, बहुत सारी अलग-अलग, अलग-अलग कंट्री, अलग-अलग यूनिट अगर बनाने लग जाए तो फिर तो क्या होगा, एक कॉमन प्लेटफॉर्म नहीं बन पाएगा, एक कॉमन रेफरेंस पॉइंट नहीं बन पाएगा। जस्ट लाइक अगर हम लोग थोड़े से एक डिफरेंट एग्जाम्पल की बात करें, मेजरमेंट की बात करें, आप सब्जी भाजी वाले के पास गए होंगे कि भैया एक किलो हमें सब्जी दे दो, एक किलो पालक दे दो, तो वो क्या करता है, कैसे देता है, ऐसे दे देता है क्या? नहीं देता। कैसे करता है, उसका वेट करता है ना, वेमेंट करता है। अब देखिए उसका वो जब तोल रहा होता है अपने तोल कांटे से, मान लीजिए उसके पास इलेक्ट्रॉनिक्स वो नहीं है, है ना, एक फिजिकल जो तराजू है, फिजिकल तराजू है, अब वो फिजिकल तराजू में क्या करता है, एक आयरन का पीस रखता है, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, बाट बोलते हैं, वेमेंट बोलते हैं। वन के जी का वो क्या करेगा, वन के जी का वो वन के जी का क्या करेगा, इस तरीके से, है ना, पांच उसमें होते हैं, वो इस तरीके से पूरा, मैं क्लियर नहीं बनाया हूँ, एक तरह का वन के जी लिखा हुआ रहता है, वन के जी आयरन का पीस रखता है। और दूसरी तरफ तराजू में क्या रखेगा वो, जो भी आपको सामान चाहिए, है ना, किराने की दुकान पे गए तो शक्कर मांगेंगे, सब्जी वाले के पास गए तो पालक मांगेंगे, जो भी सब्जी होगी वो रखेंगे। उनका दोनों का तराजू का कांटा जब बराबर हो जाएगा वो आपको दे देगा और एक किलो के हिसाब से पैसा ले लेगा।
अच्छा, उस सब्जी वाले ने क्या ये आयरन पीस का का बना होता है, ये आयरन पीस बना है, आयरन पीस होता है ना वन के जी का, ये क्या उसने घर पे बनाया? नहीं, ये कहाँ से खरीद के लाया? किसी मार्केट से खरीद के लाया होगा ये, ठीक है। अब आपने देखा होगा बहुत सारे सब्जी वालों के पास ये आयरन पीस नहीं है, तो वो क्या करते हैं, एक पत्थर रखते हैं ना। इंडिया में क्या होता है, बहुत सारे सब्जी वाले क्या करते हैं, एक पत्थर भी यूज कर लेते हैं। उस पत्थर का वेट क्या करते हैं, वो इस वन के जी जो स्टैंडर्ड वेट है उससे मेजर करके वन के जी का पत्थर रख के भी वो वेमेंट कर लेते हैं, है ना। क्योंकि बहुत सारे जो छोटे-छोटे मान लीजिए 100 ग्राम का है ना, 500 ग्राम का, 300 ग्राम का या 200 ग्राम का जो बाट होता है, वो सारी जब अवेलेबिलिटी नहीं है अगर सब्जी वाले के पास, तो वो क्या करता है कि हर सब्जी वाला सारे बाट नहीं रखेगा, है ना। वो क्या करता है, वन के जी का रख लेगा, फाइव के जी का रख लेगा या टू के जी का रख लेगा। बाकी अगर 500 ग्राम या 200 ग्राम या 100 ग्राम के लिए क्या कर देता है, वो कई बार पत्थर यूज कर लेता है। तो जो पत्थर है उसने क्या किया, ओरिजिनली जो आयरन पीस स्टैंडर्डाइज जो स्टैंडर्ड 100 ग्राम का बाट होगा उससे कंपेयर करके उस स्टोन को, उस पत्थर को उसने कर लिया, मेजर कर लिया, और वो हर जगह पे वो पत्थर यूज करता। और कई बार तो हम लोग पत्थर से वो जब मेजर करता तो हम लोग भी मान जाते हैं हाँ ठीक है 100 ग्राम का हो गई होगा, ठीक है। तो ये एक प्रोसेस है मेजरमेंट की। अब देखिए ये तो क्या है, ये सारे पत्थर भी क्यों यूज कर पा रहे हैं सब्जी वाले, क्योंकि उनके पास एक स्टैंडर्ड सेट है, वेट का एक सेट है, स्टैंडर्ड सेट है। और अगर ये नहीं हो तो फिर, अगर ये नहीं हो तो हर कोई अपने हिसाब से, हमारा एक केजी अलग है, तुम्हारा एक केजी अलग है, हमारे एक केजी में अगर इतने चीजें आ रही है तो आपके एक केजी में अलग आ रही है, तो हर कोई अपने अपने हिसाब से अगर वन केजी का जो स्टैंडर्ड वन केजी है उसको अलग-अलग अपने रेफरेंस के हिसाब से सेट करेगा तो फिर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होगा और दुनिया नहीं चलेगी। तो इसीलिए क्या हुआ, सिस्टम ऑफ यूनिट्स में भी सिमिलरली शुरुआत में सब लोग, क्योंकि इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बहुत सारे हम लोग मेजर, मेजर, मेजरमेंट, बहुत सारे मेजरमेंट क्वांटिटीज हम लोग यूज करने वाले हैं। अब वो अलग-अलग जो क्वांटिटी है उनका स्टैंडर्डाइजेशन करना जरूरी था, और हमको एक, क्योंकि इंटरनेशनली तौर पे एक लैंग्वेज बनाना था, तो हमने क्या किया, एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बनाया और उसको हम लोगों ने क्या बोला, international, international system of unit. क्या बोला, international, international, international system of unit, system of unit. तो हम लोगों ने क्या किया कि एक कॉमन प्लेटफॉर्म तैयार किया और सारे जितने भी वेट और मेजरमेंट से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं उसको एक स्टैंडर्डाइजेशन करने के लिए हम लोगों ने एक कमेटी बनाई और उसमें हम लोगों ने एक इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, जिसको हम लोगों ने 1960 में अडॉप्ट किया जनरल कॉन्फ्रेंस में, ठीक है। जनरल कॉन्फ्रेंस में 1960 में हम लोगों ने ये सारे इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट को अडॉप्ट किया और इसी के हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, अब हमारे जितने भी मेजरमेंट होगी, जितने भी हमारे मेजरिंग क्वांटिटी होगी, उसको एक स्टैंडर्ड, इस कमेटी ने एक स्टैंडर्डाइजेशन कुछ यूनिट्स को किया, उसके बेसिस पे ही हम लोग दूसरी यूनिट्स को मेजर करेंगे, ठीक है। वो कौन-कौन सी यूनिट थी, वो यूनिट थी आपकी इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, एसआई यूनिट्स। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, मेजरली एसआई यूनिट्स बोलते हैं। कौन कौन सी थी इसके अंदर? इसके अंदर केल्विन, टेम्परेचर को मेजर करना हो तो हम लोगों ने केल्विन के से यूज किया हम लोगों ने। मीटर, डिस्टेंस को मेजर करना हो तो हमने मीटर दिया, जिसको इसका जो सिंबल है, शॉर्ट सिंबल, वो क्या है, एम है। अगर हमें इलेक्ट्रिकल करंट को मेजर करना है तो हमने क्या दिया, एम्पेयर, एम्पेयर का जो सिंबल है वो ए है। हमें अगर टाइम को मेजर करना है तो हमने यूनिट क्या दी, उसकी एसआई यूनिट क्या दी, सेकेंड दी, ठीक है, उसको एस से डिनोट करते हैं, ठीक है। और अगर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ये आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा मोल कॉन्सेप्ट, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस अगर हमें मेजर करना है तो मोल से दिया है। नेक्स्ट था हमारा किसी भी मास, जिसका अभी मैंने एग्जांपल दिया था ना, ये सब मास, अगर मास को अगर हमें मेजर करना हो तो हमने क्या दिया, किलोग्राम, जिसको हमने केजी बोला, ठीक है। और इंटेंसिटी ऑफ लाइट को अगर हमें मेजर करना है तो हमने क्या दिया, कैंडेला सीडी। ये वैसे तो क्या है सेवन यूनिट से, वैसे तो क्या है सेवन यूनिट से, बट बहुत सारी किताबों में, बहुत सारी किताबों में, बहुत सारी किताबों में ये जो मोल कॉन्सेप्ट है ना आपका, ये जो मोल कॉन्सेप्ट है ये क्या है हमारा, केमिस्ट्री से रिलेटेड है, केमिस्ट्री से रिलेटेड है। तो कई बार इसको यहाँ पे नहीं लिख के क्या बोल सकते हैं, इसको, इसको हटा के सिक्स यूनिट्स भी बोल सकते हैं, सिक्स यूनिट्स भी बोल सकते हैं। तो हम लोग एसआई यूनिट्स में सिक्स, किसी किताब में सिक्स यूनिट भी दे तो कंफ्यूज मत होना, दिक्कत मत देना, है ना, कि यहाँ पे गलत प्रिंटिंग है या कुछ है, ठीक है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। उसने, उन लोगों ने क्या है, जहां पे भी सिक्स यूनिट गिवन होगा तो ये मोल वाली यूनिट होगी, वो नहीं गिवन होगी, ठीक है, क्योंकि हमारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वगैरह में मोल वाली जो यूनिट है उससे ज्यादा काम हमें नहीं है, ठीक है। इसलिए आप क्या बोलेंगे, सेवन फंडामेंटल यूनिट से मैंने सारी की सारी बता दी है, तो कहीं किसी किताब में अगर सिक्स यूनिट भी लिखी रहे तो उसको गलत मत एज्यूम करना, वहां पे हो सकता है कि मोल वाली जो यूनिट है उसको कंसिडर नहीं किया होगा। तो टोटल ये सेवन यूनिट है इस international, international system of units में, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एसआई, एसआई सिस्टम या एसआई यूनिट्स, वो 1960 में, 1960 में हम लोगों ने क्या किया, अप्रूव किया, ठीक है। एक जनरल कॉन्फ्रेंस हुई थी सबकी सहमति से, तो एक इंटरनेशनल यूनिट्स बन गई, ये जो हमारी लैंग्वेज बन गई है, क्योंकि मेजरमेंट और वेट और मेजरमेंट के लिए एक इंटरनेशनल यूनिट बनाना जरूरी है। सपोज करिए किसी दूसरी कंट्री से हम लोग पोर्ट के थ्रू हम लोग कुछ ना कुछ सामान ले रहे हैं, तो उनके और हमारे जो स्टैंडर्ड है वो पैरामीटर मैच करने चाहिए ना, या कई बार अगर पैरामीटर मैच नहीं भी करे तो कहीं ना कहीं एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए कि हाँ इतने को इतना बोल रहे हैं, इतने को इतना बोल रहे हैं, तो एक कॉमन, एक कॉमन हमारा लैंग्वेज होना चाहिए। जैसे वो बच्चा वाला जो एग्जाम्पल दिया था मैंने, जो बॉटल वाला एग्जाम्पल दिया था, तो उन्होंने क्या किया, हो सकता है घर वाले वो बॉटल को कुछ और नाम से बोल दे तो बच्चा भी क्या है उसी और नाम से सीख जाएगा। तो कोई भी दो कंट्री, क्योंकि देखिए जैसे इंग्लिश है, इंग्लिश लैंग्वेज को भी हम लोगों ने क्या यूनिवर्सली अडॉप्ट किया है, क्योंकि सबकी, जैसे हमारी भाषा हो सकती है, हिंदी भी हो सकती है, अब इंडिया में तो बहुत सारी रीजनल लैंग्वेज भी है, ठीक है, बहुत सारी रीजनल लैंग्वेज भी है, तो अगर हर एक रीजनल लैंग्वेज से हम लोग करने लगेंगे तो फिर दिक्कत होगी। तो हम लोगों ने क्या किया, इंग्लिश को एक क्या किया, यूनिवर्सली अडॉप्ट किया सभी कंट्री में, ताकि अगर आपको वहां की भाषा नहीं भी आए तो दूसरी भाषा अगर इंग्लिश आती है तो उससे भी आपका काम चल जाएगा। तो एक कॉमन रेफरेंस बना दिया। तो ऐसा यूनिट्स भी वैसा ही है। ये आपको कोई सर्किट सॉल्विंग करने में कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं होगा कि या आपको ऑलरेडी ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट पता होगा, बट मेरा काम है थोड़ा सा रिवाइज करवा देना पुरानी चीज़ों को। नेक्स्ट है आपका, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। कहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि मिली, सेंटीमीटर, माइक्रो, इसमें यूनिट्स में काफी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हमने एसआई प्रीफिक्स भी इन लोगों ने उसी दिन दिए हमें, और उसमें देखा हम लोगों ने कि सेंटी, देखिए ये हमारा क्या है, ज्यादा इसमें बहुत पूरी पूरी टेबल है, आप देख लीजिएगा, जो काम की चीजें वो बता देता हूं मैं। मिली आपको बहुत ज्यादा काम आने वाला है। क्या काम आने वाला है? मिली। मिली को क्या बोलते हैं? Ten to the power minus three. Micro को क्या बोलेंगे? Ten to the power minus six, ठीक है। और नैनो को बोलेंगे हम लोग ten to the power minus nine, pico ten to the power minus twelve. But तीन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, पिको भी इंपॉर्टेंट है, फेंटो भी है, बाकी आप सिर्फ और सिर्फ तीन चीजें याद रखिए, मिली, माइक्रो और नैनो, इनमें ज्यादा काम पड़ेगा आपको। इधर किलो आपको पता है, किलो अगर आएगा के, है ना, किलो आएगा ten to the power three, और यहां पे मेगा, मेगा कैपिटल एम से डिनोट करें ten to the power six, giga ten to the power nine. इधर की तीन आपको याद रखनी है, ठीक है, इधर की तीन याद रखनी है। जस्ट लाइक अगर मैं इलेक्ट्रिसिटी की बात करूं, इलेक्ट्रिसिटी की बात करूं, पावर की बात कर लेते थोड़ी देर के लिए, तो ये है वन वॉट पावर, ठीक है, वॉट में। और इसका अगर छोटा यूनिट जो है वो हम ये बोल सकते हैं कि one into ten to the power minus three milli watt, ठीक है, one into ten to the power minus six micro watt. Similarly ऊपर अगर देखूं तो one into ten to the power three, इसको हम क्या बोलते हैं, किलो वाट बोलते हैं ten to the power three को, ठीक है। और one into ten to the power six है तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, इस टेन टू द पावर सिक्स को हम बोल सकते हैं मेगावाट, किलो वाट, मेगावाट, ठीक है। तो इस तरीके से आपका गीगावाट भी चलेगा। तो इस तरीके से आप पावर में एक एग्जांपल दे दिया। तो ये यूनिट्स में भी काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है, क्योंकि नेटवर्क में आगे चल के बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं सर ये टेन टू पावर थ्री कैसे लिख देते हो, ten to power minus three कैसे लिख देते हो, तो ये भी मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है। तो इतना ही आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में जानना था, ठीक है। ये जो आपका सिस्टम ऑफ यूनिट्स में जो पहला है, ये जो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है जिसमें सिस्टम ऑफ यूनिट है, इसमें इससे ज्यादा की जानकारी की जरूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग चार्ज और करंट के बारे में पढ़ेंगे। तो इस पूरे लेक्चर का मैं समरी कर देता हूं, ठीक है, समराइज कर देता हूं। हम लोगों ने कहां से स्टार्ट किया, नेटवर्क थ्योरी से स्टार्ट किया। नेटवर्क में हमने सर्किट को पढ़ा, एनालिसिस सिंथेसिस क्या होता है ये जान लिया हम लोगों ने, ठीक है। और उसमें हमने देखा कि हमारे सिलेबस में सबसे ज्यादा क्या पढ़ना है, हमें एनालिसिस वाला हिस्सा ही पढ़ना है, मतलब हमें सर्किट को सॉल्व करना है अल्टीमेटली। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा कि एक बेसिक सर्किट क्या होता है। हमें बहुत सारे अलग-अलग एप्लीकेशन, सिर्फ ये ही एप्लीकेशन नहीं होता, बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं, उनसे ज्यादा लेना देना नहीं है। हमारा काम है सिर्फ और सिर्फ सर्किट को सॉल्व करने के ऊपर, ठीक है।
अच्छा, लम्प्ड पैरामीटर और डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर, जो नेटवर्क थ्योरी होता है वो सिर्फ लम्प्ड पैरामीटर के लिए एप्लीकेबल होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड के लिए नहीं होता है। ये लम्प्ड और डिस्ट्रीब्यूटेड क्या होते हैं आगे चल के मैं लेक्चर्स में पढ़ाऊंगा। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर यूनिट वन बेसिक कॉन्सेप्ट है, उसमें हमें system of unit, charge and current, voltage and power and energy, ये चार सेगमेंट इसके हैं, ये पढ़ना है हमें इस बेसिक कॉन्सेप्ट वाले यूनिट में। इसमें जो सबसे पहला सिस्टम ऑफ यूनिट, इसका मतलब मैंने अलग-अलग एग्जांपल से, अ, एक ही चीज बताई है कि कहीं ना कहीं हमें वेट और मेजरमेंट का एक स्टैंडर्ड रेफरेंस लेना पड़ेगा, और वो रेफरेंस किसने लिया 1960 में इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, जिसमें हमने एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बनाई है वेट एंड मेजरमेंट की, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एसआई यूनिट बोलते हैं। इस एसआई यूनिट में क्या है, सेवन एसआई यूनिट्स होती है आपकी, kelvin, metre, ampere, second, mole, kilogram and candela. तो इस तरीके से आपकी सेवन यूनिट्स होती है। कई किसी किसी बुक में मोल नहीं होके सिक्स यूनिट भी लिखी जाती है, तो वो गलत नहीं है, ठीक है, उसको ऐसा मत बोलना कि ये ऑथर ने गलत लिख दिया, वो दोनों मिलेगा, किसी में सात मिलेगा, किसी में छह मिलेगा, चलेगा, दोनों चीज चलेगा। नेक्स्ट हम लोगों ने ये छोटी सी एक जानकारी ली जो कि आप में से बहुत लोगों को पता होगी, बट फिर भी मेरा काम है छोटी से छोटी चीजें बताना, क्योंकि आगे चल के दिक्कत नहीं हो, इसी वजह से kilo, mega, giga, milli, micro, nano, इन चीजों को आपको याद रखना है। तो मजा आया पहले लेक्चर में, बेसिक्स था, धीरे धीरे अभी आपको और इंटरेस्ट आएगा जब हम एक्चुअल सर्किट पे जाएंगे, बट शुरुआत में जितनी भी छोटी छोटी चीजें वो बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप पूरा नेटवर्क थ्योरी पढ़ लेते हो और यही नहीं पता होता है कि एनालिसिस और सिंथेसिस में मतलब क्या है, नेटवर्क और सर्किट में अंतर क्या है, यही नहीं होता है। और कई बार इंटरव्यू में इस तरह के सरप्राइज क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं जो हमें उम्मीद नहीं होता है, हम चीज बड़ी-बड़ी चीजें पढ़ के चले जाते हैं इंटरव्यू में, और कई बार छोटी चीजें पूछ लेते हैं और छोटी चीज पे हमें लगता है अरे ये तो हम पढ़ के ही नहीं आए। और कई बार इतनी छोटी चीज होती है कि जिसके लिए हमें शब्द नहीं होते उसको अरेंज करके कैसे एक्सप्रेस करें, है ना। तो इसीलिए क्योंकि नेटवर्क थ्योरी क्या है, एक बुनियाद है, एक फाउंडेशन है सभी सब्जेक्ट का, इस वजह से इसमें एक छोटी से छोटी डिटेल भी मैं आपको कवर करवाऊंगा, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में चार्ज और करंट के साथ।